स्वर्ग पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा के नाम से, आमीन. पवित्र आत्मा मेरे को बल दे, कृपा दे आपका प्रचार करने को और सब शब्द आपके शब्द कर, आमीन. स्वर्ग पिता, मैं यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ, मेरे को बल दे, कृपा दे आपका प्रचार करने को और सब शब्द पवित्र आत्मा का शब्द कर. और ये प्रचार जो लोग आगे भेजते हैं दूसरों को, उनको हमेशा भेजने के लिए मदद कर. सब कमाए लोगों का करके दे. कोविड और ब्लैक फंगस से बीमारी लोगों से बचा कर रख. जो जरूरी चीजें वो लोगों को दे दे, आमीन. आज तारीख है पाँच अगस्त 2021 में मानता हूँ परमेश्वर का, जैसा कि जो लोगों ने प्रचार पहले से सुन लिए वो सब लोग पवित्र बन गए और यीशु मसीह का कार्य कर रहे हैं, आमीन. माती अध्याय इक्कीस शब्द तैतीस. एक और दृष्टांत सुनो. एक गृहस्थ था जिसने डाक की बारी लगाई और उसके चारों ओर बाड़ा बांधा और उस में रस का कुंड खोदा और गुमट बनाया और किसानों को उसका ठोका देखकर पर देश चला गया. जब फल का समय निकट आया तो उसने अपने दासों को उसका फल लेने के लिए किसानों के पास भेजा, पर किसानों ने उसके दासों को पकड़ के किसी को पीटा और किसी को मार डाला और किसी को प्रत्यारोह किया. फिर उसने और दासों को भेजा जो पहलों से अधिक थे, और उन्होंने उनसे भी वैसा ही किया.
अंत में उसने अपने पुत्र को उनके पास ये कहकर भेजा कि वे मेरे पुत्र का आदर करेंगे। परंतु किसानों ने पुत्र को देखकर आपस में कहा, ये तो वरिष्ठ है, आओ उसे मार डालें और उसकी मीरास ले लें। और उन्होंने उसे पकड़ा और डाक की बारी से बाहर निकलकर मार डाला। इसलिए जब दाख की बारी का स्वामी आएगा तो उन किसानों के साथ क्या करेगा करेगा? उन्होंने उससे कहा, वह उन बुरे लोगों को बुरी रीति से नाश करेगा और दाख की बारी का ठेका और किसानों को देगा, जो समय पर उसे फल दिया करेंगे। इधर हमको ये मालूम होता कि जो भी हमको अच्छाई आती है, कोई भी किसी भी तरह आती है, चंगाई जो आती है वो सब परमेश्वर से आती है। आप कैथोलिक हो या अन्य जाति, कोई भी धर्म का इंसान है, सब हर एक इंसान को जो अच्छाई आती है वो पिता परमेश्वर से आती है। तो पिता परमेश्वर से अच्छाई जब आएगी तो पिता परमेश्वर बोलता है कि जो भी अच्छाई आती है उसका दसवां गुना यीशु मसीह का जो काम था वो जारी रखने के लिए देने का है। लेकिन आजकल क्या होता है, आजकल काफी सारे लोग निकल उठे हैं जो बोलते हैं हम लोग चैरिटी वाले हैं, गरीब लोगों को चैरिटी करते हैं, गरीब लोगों को खाना पीना देते हैं, गरीब लोगों को जो चीज़ नहीं है, घर वगैरह नहीं है, वो बनाकर वो लोगों को सुख देते हैं।
लेकिन आम लोगों को जो भी पैसा हम लोग हमको दसवां गुना जो आता है, हर एक इंसान वो यीशु मसीह का काम जो शुरू किया है 2021 साल हुआ, वो काम सबको ये बात पहुंचाने का आधार में देना मांगता। चैरिटी में देगा तो क्या होएगा? लोगों का बदन का, लोगों का जीने का मुश्किल शायद ठीक होएगा, थोड़ा अच्छा होएगा, लेकिन उससे कुछ फायदा नहीं होएगा इंसान को। एक तरफ से चंगाई आएगा तो दूसरी तरफ से इंसान मार खाता है। तो इंसान को बदन का नहीं तो रहने का चंगाई देने के बाद इंसान को और कोई फायदा नहीं होएगा। उसको खुद को बाद में और तकलीफ उठाना पड़ेगा, घर चलाने के लिए, रोटी बनाने, कमाने के लिए। तो वो मुश्किल इंसान का दुनिया से कभी नहीं खत्म होएगी। आज एक जरूरत है, कल 10 जरूरतें जरूरत चाहिए। तो हमको हमेशा ये चीज मन में रखने का है कि हमको हर समय सिर्फ यीशु मसीह का काम हमको करके आगे निकलने का है, आगे जाने का है यीशु मसीह का काम करके। जैसा अभी हमको यीशु मसीह ने इधर उदाहरण देने के बाद समझाया कि जो बुरे लोग थे ये लोगों का ठेका निकालेंगे और किसी को दे देंगे जो समय पर उसे फल दिया करेंगे। समय पर हमको यीशु मसीह का काम करने का है, लोगों की सेवा हमको समय पर करने का है। जब भी हम लोग लोगों की सेवा करेंगे तभी हम लोग यीशु मसीह की अच्छाई, परमेश्वर की अच्छाई हम लोग आगे दूसरों को दे पाएंगे। जब भी हम लोग ये चंगाई आगे दूसरों को देते हैं तो यीशु मसीह इधर क्या बोलता कि ठेका और किसी किसानों को दे दे जाएगा। जब भी मैं यीशु मसीह का कार्य करता हूँ तो ये जो ठेका मेरे को दिया था, स्वर्ग पिता ने ठेका यीशु मसीह का काम करने का हर एक इंसान को जो, जो दिया है वो सफल हो जाएगा। जब भी मैं ये काम करता हूँ, जो इंसान, जो कैथोलिक लोग ये काम नहीं करते, मैं अभी ये ठेका लिया तो मेरे को अभी ग्यारह महीना हो गया, अभी मरते दम तक मैं ये ठेका बराबर से मेरे को ये काम करने का है। जो भी इंसानियत जो यीशु मसीह के ऊपर विश्वास नहीं करता है वो सब लोग को हमको बचाने का है। तो ये काम हमको हर एक इंसान को जरूर करना मांगता है, नहीं तो यीशु मसीह बोलता है ये ठेका और किसी को दिया जाएगा। अभी हम इधर देखेंगे तो यीशु मसीह खुद की बात कर रहा था इधर कि जो बेटा आया था, जो स्वामी आया था उसका बेटे को भी मार डाला, इसीलिए स्वामी ने ये ठेका निकलकर दूसरों को देने के लिए सोचा। तो जब भी जूइश लोगों ने, ये फारिजी लोगों ने यीशु मसीह को मार डाला, इसीलिए ये ठेका अभी कैथोलिक लोगों के पास आ गया। कैथोलिक लोग ये अभी यीशु मसीह का जो काम है वो अभी हम लोग करते रहना का है, आगे बढ़ाने का है। तो ये बात होती है, हम ये खेत में बोले तो इस संसार में हम लोग सही काम कर रहे हैं।
सबको हम लोग जो परमेश्वर ने, स्वर्ग पिता ने हमको जो अच्छाई दिया है, वो हम दूसरों को बांटते जा रहा है, दूसरों को देते हम लोग जा रहे हैं। मेरे को पैसा दिया है, पैसों का दसवां गुना में यीशु मसीह का काम करने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए दे देगा। कहीं गरीब इधर उधर मिलेगा, उसको खाने पीने को रोटी खरीद के दे देगा। तो ये बात होना मांगता है हर एक कैथलिक का. और ये जब भी होएगा, जब भी आप पवित्र कैथलिक बनेगा. मेरे को पवित्र कैथलिक बन गया तो ग्यारह महीना हो गया. अभी मैं भी आप लोगों का जैसा ही एक इंटरनेट वाली जिंदगी जी रहा था. पूरा समय इंटरनेट पे रहने का, नहीं तो टीवी पर रहने का, नहीं तो गेम्स पर रहने का. लेकिन एक यूट्यूब पर मेरे को वीडियो मिल गया, वो चैनल के वजह से मैं पवित्र कैथलिक बन गया. तो अभी मेरे को जो कैथलिक लोगों को जो ठेका दिया था परमेश्वर ने, स्वर्ग पिता ने, वो मैं अभी ग्यारह महीने से सही से मैं चला रहा है. तो मरते दम तक हमको ये चलाने का है, नहीं तो यीशु मसीह हमको इधर बोला कि ये ठेका निकाल कर दूसरों को दिया जाएगा. अगर तुम काम सही नहीं करेगा, तुम जो तेरे को परमेश्वर ने पैसा दिया है उस, उसका दसवां गुना नहीं देगा. तुमको एक अच्छा बदन दिया है, बदन तेरा पूरा चल रहा है, अभी भी बोलती चलती है, चलती हाथ पैर चलते हैं, सब कुछ चलता है. तो इसका फायदा दूसरों को होना मांगता है, ये सिर्फ मेरे लिए नहीं है. मेरा बदन सिर्फ मेरे फायदे का नहीं है. मेरा बदन ये जो मैं जब भी दूसरों का फायदा करेगा, तभी परमेश्वर ने बोला है कि मेरा फायदा परमेश्वर करेगा. मेरे को जो सब कुछ मांगता है वो परमेश्वर लाके मेरे को दे देगा. ये बात होती है स्वर्ग की दुनिया की, कि हमको जो ठेका सौंपा गया है, हमने जो लिया है, वो काम हम बराबर से करना मांगता है. जो मेरा फायदा है वो कौन देगा इधर? स्वामी देगा.
स्वामी बोले तो स्वर्ग पिता देगा। और वो कैसा देगा, क्यों देगा? क्योंकि मैं जो काम स्वर्ग पिता को मांगता था यीशु मसीह के द्वारा, वो काम मैं अभी कर रहा है। इसलिए मैं ये कर रहा है करके जो हर कुछ, सब कुछ जो स्वर्ग पिता का है वो सब कुछ मेरा है. तो इसलिए मेरे को हर एक चीज उठाकर मेरे को दे रहा है स्वर्ग पिता. तो इधर हमको ये मन में रख के चलने का है कि हमको हमेशा दूसरों का चंगाई के लिए जीने का है. दूसरों को हम ये समझाने का है कि जब भी वो दूसरा आगे वाला जब भी विश्वास रखता है परमेश्वर के ऊपर, तभी सब चंगाई ये लोगों को मिलने शुरू होता है. क्योंकि हर एक चीज यीशु मसीह बोला मैं कर छोड़ा है, करने का कुछ बाकी नहीं है अभी. यीशु मसीह बोलता है मैंने सबको चंगाई दिया है, सबको पगार पैसा जायदाद दी है, लेकिन हमको शब्द के ऊपर विश्वास करके चलने का है. जो शब्द अभी मैंने बोला कि सब कुछ मेरे को परमेश्वर दे देगा, तो ऐसा हर एक शब्द पर हमको विश्वास करके हमको चलने का है बस. जब भी हम विश्वास करके शब्द पर हम जब भी आगे दिन भर दिन हम जब आगे बढ़ते हैं तो हमको हर एक चंगाई परमेश्वर देता जाता है, ज्यादा देता है. तो सब कुछ मेरे को चंगाई अभी चारों ओर से आ रही है, उसका दसवां गुना में इस्तेमाल कर रहा है शब्द आगे बढ़ाने के लिए. जो आगे वाले जो मेरे जैसे पवित्र कैथोलिक बनकर शब्द आगे बढ़ाते हैं, वो लोगों को खाना पीना रोटी ये नौकरी नहीं रखते. वो लोग फुल टाइम बोले तो पूरा चौबीस घंटा सिर्फ ये प्रार्थना करने का दूसरों के लिए और दूसरों को ये प्रचार देने का, जो कामा करते हैं उसको पैसा देने का. तो तो जो मेरे को परमेश्वर ज़्यादा देता है उसमें से सबसे दसवां गुना बोले तो एक लाख इंडियन रुपीस का पगार मिलता है। वो इंसान दस हजार यीशु मसीह का काम आगे बढ़ाने के लिए देना मांगता है। पवित्र कैथोलिक जो बनकर यीशु मसीह का काम आगे चलाते हैं, जो लोगों का काम है, धंधा है, नौकरी है, वो लोगों का जो पैसा अंदर आता है उसका दसवां गुना जो लोग यीशु मसीह का कार्य करते हैं, कलीसिया जो चलाते हैं कैथोलिक, वो संस्थाओं को हमको देना मांगता है। मैंने दो डिस्क्रिप्शन में दो एड्रेस डाला है आखिर में, वो भी कैथोलिक है, दोनों पादरियों का संस्था से काम करते हैं कैथोलिक का, तो इसमें कुछ धोखा नहीं हो सकता है। ये परमेश्वर का प्यार भी दूसरों को दे रहे हैं, तो ऐसी संस्था को देना मांगते हैं, दोनों में से दोनों को भी दे दे। तो ये होता है हमार हमने जो ठेका जो लिया है कैथोलिक बनकर हमारा जो ठेका अभी चलता है वो हम बराबर से उसको लेकर चलने का है। पूरा हमारा परिवार के सदस्यों को, हर एक को परमेश्वर का यीशु मसीह का जैसा बनाने का है। तो ऐसा करके हम जब ये आगे निकलते हैं तभी को तभी की हमारी तरक्की होती है। सब तरफ से हमको पैसा आना लगता है, सब की तरफ से हमको सब आधार हमको मिल जाता है। तो ऐसा होता था जब भी चेले लोग ये काम करते थे यीशु के चले जाने के बाद, ऐसा कलीसिया चलता था।
लोग पैसा लाते थे, जो गरीब है, जिधर जरूरत है उधर ये प्रचार करते हैं, ये पातरस और जब ये जो ग्यारह चेले जो थे वो जब ये यूहाना वगैरह वो जो जरूरी है वो लोगों को आधार करते थे. जो लोग पवित्र कैथोलिक बन गया है वो सब लोग वो लोगों के पास जो है वो लाते थे और किसी को जो जरूरत है यीशु मसीह का काम आगे बढ़ाने के लिए, कलीसिया को जरूरत थे, जिधर जरूरत थे उधर वो इस्तेमाल करते थे. ये होना मांगता है बात हर एक कैथोलिक का. जब भी हम लोग ये मन में रख के हम लोग चलते हैं, आगे बढ़ते हैं, तभी परमेश्वर हमको, स्वर्ग पिता हमको हर एक चंगाई दे देता है. तो अभी इस नया नियम में हमको जो चीज करने का है वो विश्वास रखने का है. लेकिन ये तो हमको हमारा कैथोलिक कलीसिया में नहीं नजर आता है. सिर्फ कैथोलिक कलीसिया में लोग बोलते हैं मेरे को प्रार्थना में रखो, मुझे प्रार्थना चाहिए, कौन प्रार्थना करेगा? तो हमारा बात, कैथोलिक लोगों का बात दूसरों से प्रार्थना कर लेने का नहीं है. तू जब भी बोलता है तेरे तेरा प्रार्थना स्वर्ग पिता नहीं सुनता है, कोई भी नहीं सुनता है, इसका मतलब है तू कैथोलिक है ही नहीं. कैथोलिक बोले तो हम लोग दूसरों को प्रार्थना करने को सिखाना है, सिखाने का है, दूसरों को हम लोग प्रार्थना करने का है. ये होता है सही कैथोलिक, असली कैथोलिक. तो हमको ये कैथोलिक का जीवन हमको अगर जीने का है तो जो यीशु मसीह हमको आज इधर उदाहरण दिया है, नहीं तो ये ठेका दूसरों को दे देगा.
बोले तो तुम ये काम सही करता नहीं करके शैतान तेरे को जिंदा उड़ा देगा, शैतान तेरे को उड़ा देगा, तेरी जल्द से जल्दी मौत हो जाएगी, क्योंकि तुम यीशु मसीह का जैसा काम करता नहीं है। तो इधर हमको जरूरी है कि हम बहुत गौर से देखना मांगता है हमारा हर एक काम, जो काम मैं करता है वो यीशु मसीह कैसा कर सकता था, यीशु मसीह कैसा करने वाला था, ये बात हमको हमेशा मन में रखने का है। जो हमको लगता है जो पवित्र नया नियम में जो लिखा है यीशु मसीह ने किया है सब कामा, वो कामा हमको आज करने का है, तो हम कैसा करेंगे? हर एक काम हमको बिल्कुल यीशु मसीह का जैसा करने का है आज भी. तो तभी कि हमारा ये ठेका जो लगा हुआ है हमारे ऊपर, उससे स्वर्ग में बहुत बड़ी खुशी हो जाएगी. ये करने के बाद ही स्वर्ग पिता हमसे खुश हो जाता है. दुनिया का चीजा करेगा तो परमेश्वर खुश नहीं होएगा, वो तुम शैतान का काम करता है. जब भी परमेश्वर का जो यीशु मसीह का जैसा अगर आप आगे बढ़ते हैं तो इसके बोलते हैं स्वर्ग का राज. वो मैंने डिस्क्रिप्शन में छह छह शब्द मैंने लिखा है, वो कर डाले, वो करो, वो एक एक करो, पाप दूसरों को बख्शो, दूसरों से प्यार करो, दस गुना दे दो, ये सब छह काम आप कर ले, तभी कि आप पाँच दस मिनट में पवित्र कैथोलिक बन जाएगा. और जो ठेका हम लोगों ने लिया है वो आप सही तरह से उसको निभाएगा. अगर आप पवित्र कैथोलिक नहीं है तो यीशु मसीह बोलता है कि ये उठा के कोई दूसरा लोग करेगा.
तू नहीं किया, लेकिन और कोई आकर ये शब्द का प्रचार करेगा। तो इसीलिए यीशु मसीह बोलता कि इसका ठेका मैं दूसरों को दे देगा कि कोई भी दूसरा ये प्रचार सुनता है, वो यीशु मसीह का कार्य आगे लेता है। ये बात होना मांगता है। जो भी हम इस दुनिया में करते वो सब काम बिल्कुल जो यीशु मसीह ने किया है वैसा और इससे ज्यादा भी चमत्कार हम लोग करना मांगता है करके यीशु मसीह ने लिख छोड़ा है इधर ये बाइबल पर। तो आज से हम लोग पवित्र बन के आगे निकलेंगे। एक अच्छा खेती का इंसान, खेती करने वाला एक अच्छा इंसान जो रहता है, वैसा होके बहुत लोगों को हम लोग मदद करना मांगता है और वो काम हम आज से शुरू करेंगे। मैंने एक काम शुरू किया तो मेरे को ग्यारह महीना हो गया। तो आपको जितना जल्दी हो सके बेहतर है कि आज से ये काम आप चालू करें। और ये जब भी आप काम करता है, आपका हर एक, आपका खुद का हर एक काम बहुत आसानी से होएगा। परमेश्वर पिता खुद आपन करके आपको दे देगा.